So hello everyone, welcome back to your channel. Well, आज का ये वीडियो एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है because आज इस वीडियो के अंदर आपको Nifty और Bank Nifty की एनालिसिस मिलने वाली है। अगर आप आगे का मूव क्या हो सकता है इसे जानना चाहते हो तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए और आपको इस वीडियो को एंड तक देखना चाहिए। आज इस एनालिसिस के लिए हमारे साथ एक सेबी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल कनेक्टेड है, one and only mister Amit Jain. हमने अमित जी के साथ जब लास्ट वीडियो किया था, आप चैनल पर जाके देख सकते हैं, वो भी Nifty के ऊपर एनालिसिस हमने किया था और उसमें जब Nifty 20,000 के लेवल को क्रॉस नहीं किया था, अमित जी ने पहले ही बता दिया था कि एक्सपायरी 20,000 के ऊपर होगी। इनफैक्ट आने वाले टाइम में आपको 21,500 तक का लेवल दिखेगा। और कमाल की बात है, जब 21,500 तक का लेवल टच हो चुका है, हम उसके बाद अमित जी के साथ दोबारा से एनालिसिस कर रहे हैं और आज की वीडियो में भी आपको काफी सारी जानकारी मिलने वाली है। सो, अमित जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर।
Thank you so much. आज बाजार में गजब का फॉल देखने को मिला। इन्वेस्टर्स खुश होंगे क्योंकि उनको सस्ते में माल मिल रहा है।
जी।
आज हम लोग जानेंगे कि बाजार की साइकिल, देखिए बाजार में जब हम काम करते हैं तो हमें दो तीन चीज, दो तीन फैक्टर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जैसे एक साइकोलॉजी और टेक्निकल्स के आधार पर आंकड़े और फिर बाजार में एग्जीक्यूशन।
जी। हम्म।
इसके बीच में आप लोगों का एलोकेशन अच्छा होना चाहिए और रिस्क, रिस्क रिवॉर्ड बढ़िया मेंटेन होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन हम पहले साइकोलॉजी के पार्ट को समझ के चलते हैं और उस साइकोलॉजी के पार्ट को आज मैं आपको यूएस मार्केट्स के साथ कनेक्ट करूंगा।
जी।
मैं आप लोगों के साथ अपनी स्क्रीन शेयर करता हूं। डाउ जोन्स का चार्ट है मेरे सामने।
जी।
शुरुआत से, शुरुआत से डिस्कस करते हैं। देखिए जब कोरोना फॉल आया तो आप बाजार जब ऑलमोस्ट 28,000 के आसपास चल रहा था डाउ जोन्स, डाउ जोन्स करेक्ट किया 18,000 के स्तरों पर, और 18,000 के बाद जो इसने शार्प रिकवरी दिखाई, ये एरो दिख रहा है आप लोग, आप लोगों को ब्लू कलर का, वो 36,000 तक का टॉप बनाया।
हम्म।
अब मजे की बात देखिए, टेक्निकल कितने काम के होते हैं, स्पेशली पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए।
जी। हम्म।
36,333 के आसपास का हाई लगाकर उसने करेक्ट किया 28,740 के आसपास। ये जो आपको नीचे वाला सर्कल दिख रहा है, यहां तक करेक्ट किया।
जी।
अब यहां पर मजे की बात कहां से समझ में आती है कि ये जब कोरोना का काल का जो फॉल आया था उसके पहले जो टॉप लगी थी वही बॉटम लगी अभी रिसेंटली 28,740 के आसपास की बॉटम लगा के बाजार अभी थर्टी, 37,860 के आसपास चल रहा है।
राइट।
तो यहाँ पर बेस्ट पार्ट क्या है, जो कोरोना के बाद जो टॉप लगाया था उसके ऊपर बाजार स्टेबल है और आज हम 37,850 के आसपास खड़े हुए हैं।
जी। जी।
यानी ये ग्रीन कलर का जो आप लोगों को एरो लाइन दिख रहा है, ये ट्रेंड लाइन नहीं है, ये एरो लाइन है।
जी। राइट।
तो यहाँ पर, यहाँ पर हमें साइकोलॉजी क्या समझनी है कि आज हमारे इंडियन, इंडिया में 31 मार्च का ईयर एंड, ईयर एंड होता है, फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है।
हम्म।
और apart from India most, most of the countries में 31 दिसंबर का होता है। हमारे इंडिया में त्यौहार भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन वहां पर मेजर जो त्यौहार फेस्टिवल सीजन होता है वो होता है क्रिसमस का।
हम्म। जी।
तो क्रिसमस से लेके थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक की न्यू न्यू ईयर इवनिंग जो होती है वहां तक का ये लोग हॉलीडे सेलिब्रेट करते हैं।
हम्म
यानी कि आपका मोटा माटी 20 से 31 तारीख वन और one one and half week का हॉलीडे सेलिब्रेट किया जाता है फॉरेन कंट्रीज में।
हम्म हम्म।
तो जो रिटेलर रहेगा, यानी मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, दर्शकों से एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि जो शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म के प्रोस्पेक्ट से पोजीशन बनाते हैं वो लोग ईयर एंड पर अगर टॉप लेवल पे बाजार खड़ा हुआ है तो क्या आप प्रॉफ, वो प्रॉफिट बुक करेंगे या फिर और होल्ड करेंगे हॉलीडेज में जाने के पहले? मेरा ये समझना है कि ऑलमोस्ट
ज्यादातर लोग मेरे हिसाब से सर प्रॉफिट बुक करेंगे ज्यादातर लोग।
जी, तो अगर 90 परसेंट प्रॉफिट अगर बुक हो गया है या फिर हो रहा है तो वहां पर प्रॉफिट बुकिंग जब हो रही है तो बाय कौन कर रहा है?
हम्म हम्म
बाय ऑब्वियसली स्मार्ट मनी कर रहा है। तो अगर वो स्मार्ट मनी हायर लेवल पे एक्यूमुलेट कर रहा है, I mean, अगर हम स्मार्ट मनी बाय कर रहे हैं तो हम उसको एक्यूमुलेशन की टर्म देंगे, तो बाजार में पोटेंशियल और रहते हैं ऊपर जाने के, क्योंकि कोई ऐसा तो नहीं करेगा ना कि भाई आप गोरे लोग, गोरे लोग यानी जो भी है रिटेलर वहां के फॉरेन कंट्री के सब बाहर के लोग अगर हाईएस्ट लेवल का प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, भैया आप दो हफ्ते बाद आ जाओ वापस सस्ता माल मिल जाएगा पांच दस परसेंट, ऐसा तो स्वाभाविक रूप से नहीं होगा।
हम्म हम्म जी।
तो अगर बाजार के
मैं मैं यहाँ पे लोगों को क्लियर करना चाहूंगा, अमित जी ये कह रहे हैं कि भैया ये जो गोरे लोग हैं ये अभी अपना माल टॉप पर बेच के जा रहे हैं हॉलीडे मनाने के लिए। अब ये हॉलीडे मनाकर आएंगे, हॉलीडे मनाकर आएंगे तो ऐसा तो नहीं है कि अभी अभी तुम टॉप पर बेच के चले गए, प्रॉफिट में बेच के चले गए और आओगे तो तुम्हें सस्ते में मिल जाएगा दोबारा खरीद लेना, आओगे तो तुम्हें और महंगा मिलना चाहिए।
रिटेलर्स
This is what you mean, right?
ji जी, और बाजार इतनी इतने आसानी से दस दस परसेंट पांच पांच परसेंट कमाने नहीं देता है।
राइट.
तो अब यहाँ पर काफी लोगों के ये क्वेश्चन होंगे कि भैया बाजार, चलिए ठीक है मान लिया कि बाजार यहाँ से ऊपर जाने चाहिए, तो कहाँ तक जा सकते हैं? तो मैं आप लोगों को बताने की बताना चाहूंगा कि बाजार यहाँ से मुझे यूएस मार्केट एटलीस्ट 41,100 तक और 44,220 तक दिखता है, जो कि 8 से 15% का और गेन दिखता है।
Okay.
तो आपने, मुझे ऐसा लगता है विद इन जो अपना इलेक्शन ईयर आने वाला है अप्रैल के आसपास, यानी two to two to three months, तो एक क्वार्टर में ये टारगेट्स अचीव होते हुए दिखने चाहिए।
But ये कब तक? हम्म
और इलेक्शन की रैली तो सभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट अभी हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट में कोई डिप मिलती है तो उसको भी बाइंग की तरह ही कैपिटलाइज करना चाहिए। तो अगर आप, मेरे ख्याल से ऐसा आज तक हम लोगों ने कभी ऐसा नहीं देखा कि ग्लोबल मार्केट बढ़ रहा है और इंडियन मार्केट टूट रहा है।
राइट।
इनफैक्ट हमने इसका अपोजिट देखा हुआ है कि ग्लोबल मार्केट टूट रहे थे और इंडियन मार्केट स्टेबल खड़ा हुआ था, यानी टूट रहा था लेकिन उस प्रपोर्शन में नहीं टूट रहा था जितना ग्लोबल मार्केट टूट रहे थे।
राइट।
तो ये तो हो गई साइकोलॉजी की बात।
राइट।
तो मेरा मेरे ख्याल से सारे दर्शक समझ गए होंगे कि साइकोलॉजिकली कैसे मार्केट को टेस्ट करना है, कैसे रीड करना है।
तो एक बात यहाँ से हम कंक्लूड कर सकते हैं कि बाजार यहाँ पर भी अभी ऊपर के पोटेंशियल रखते हैं।
राइट।
अब आ जाते हैं अपन इंडियन स्टॉक मार्केट में, जो कि बेहतरीन फॉल दिखा चुका है। तो मैं आप लोगों को अब Nifty के चार्ट में लिए चलता हूं। ये जो कुछ लाइनें बनी हुई चार्ट में, इसमें पिंक लाइन है, magical line.
हम्म।
Magical line usually ऐसी लाइन होती है जिसके ऊपर चलने पर बाजार क्लियर कट बुलिश हो जाता है और मैजिकल फिगर के नीचे चलने पर बाजार शॉर्ट टर्म में करेक्टिव होता है या फिर मीडियम टर्म में बेरिश होता है।
जी।
तो ये चार्ट आप लोगों के सामने है जिसमें पिंक लाइन है 21,400 की।
जी।
ये Nifty, Nifty स्पॉट के रेट है सारे, और आर वन और are to यानी कि रेजिस्टेंस 1 और रेजिस्टेंस 2, और इसी तरह से रेड लाइन जो है वो एस वन है और एस टू है।
जी। हम्म। जी।
आज हमारी क्लोजिंग हुई है 21,150 की स्पॉट Nifty की। यहां से टूटने के लिए 21,055 का पोटेंशियल है।
हम्म।
और मेरे मेरे हिसाब से देखिए, अभी जब बाजार गिर रहा है तो हम यूजुअली लोग यही बोलते हैं कि भाई गिरते हुए मार्केट को ये एज्यूम नहीं करना चाहिए कि यहीं तक गिरेगा और भी गिर सकता है।
हम्म।
21,055 तक का पोटेंशियल दिख रहा है, लेकिन चांसेस कम ही है आने के, ऐसा मुझे लग रहा है। बाकी आए ना आए तो बात बाजार बताएगा। और अगर 21,055 का स्तर अगर ब्रेक हो जाता है तो 20,920 तक आ सकता है। अब यहां पर एक और चीज मैं आप लोगों को, आप लोगों ने टेक्निकल में ये टर्म सुनी होगी, गैप, गैप फिलिंग करना, गैप, गैप फिल करने वाली टर्म को बाजार में।
हम्म।
अब आप ये देखिए, मैं अपने चार्ट को जूम करता हूं, जो प्रीवियस रैली स्टार्ट हुई थी जब हमारे दो तीन स्टेट में बीजेपी क्लियर कट विन करके आई है, तो बाजार 20,900 के स्तर पर थे। ये, ये यहां पर आप लोगों को ये मेरा कर्सर दिख रहा होगा।
हम्म।
और इसके बाद इसने ओपनिंग दिया था twenty one thousand, twenty thousand, twenty one thousand के आसपास की, यानी कि लगभग लगभग आपके ये 300 पॉइंट की गैप अप ओपनिंग मिली थी।
हम्म। जी।
ये आर वन जो अभी बन चुका है।
हम्म।
तो ये मोटा माटी मेरे हिसाब से टेक्निकली अगर बात करी जाए तो ये गैप फिलिंग हो रही है।
हम्म।
जो गैप अप हुई थी वो over a period of time negative data, positive sentiments market के बदलते रहते हैं, जो हमारे इकोनॉमिकल डेटा आते रहते हैं उसके हिसाब से। तो ये अभी टेक्निकली अगर मैं बात करूं तो गैप फिलिंग हो रही है। और अगर बाजार यहां से गिरते हैं तो 20,920 तक गिर सकते हैं। चलिए अब मान लेते हैं मैजिकल फिगर ऊपर का है और बाजार गिर रहे हैं, तो मैक्सिमम कहां तक गिर सकते हैं?
हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है 20,565 वर्स्ट केस में यहां तक देखने को मिल सकते हैं, लेकिन साथ में चांसेस कम है। तो यहां पर अब हमने एग्रेसिव बाइंग नहीं करनी है।
हम्म।
एग्रेसिव बाइंग कब करनी है?
हम्म।
जब ये पिंक लाइन कट जाए। आप ये देख रहे हैं magical line is equal to trend reversal. जिस दिन 21,400 का आंकड़ा कट जाता है उस दिन मुझे लगता है स्क्रीन पर 22,275 का आंकड़ा और 22,820 तक का भी पोटेंशियल बाजार में बन, बन जाएगा।
हम्म।
तो और अगर इनकेस आपने यहाँ पर कहीं समझ, समझ लीजिए आप, आप एसआईपी प्लान करते हैं या फिर छोटी छोटी क्वांटिटी को यहाँ पर बाय करते हैं और इनकेस कभी मैजिकल फिगर कट जाता है तो आप अपने स्टॉप लॉस को उस दिन twenty one zero, twenty one zero fifty five का लगा के रैली को एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर कोई क्वेश्चन या फिर कोई डाउट रह जाएंगे हमारे दर्शकों के मन में?
मतलब अभी आपने कहा कि शॉर्ट टर्म में भी आपको बाजार बुलिश ही दिख रहा है कि ये
शॉर्ट टर्म में बुलिश, बुलिश लग रहा है, गिरते मार्केट में थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी को ऐड करना चाहिए। मैक्सिमम वर्स्ट, वर्स्ट पॉसिबिलिटी 20,565 तक की है। कब तक? जब तक मैजिकल फिगर नहीं कट रहा है। अगर मैजिकल आंकड़ा कट जाए तो उस दिन के बाद क्लियर कट वापस से हरा नीला आसमान बाजार में दिखने मिल, दिखना चाहिए।
हम्म, हम्म। मतलब इक्कीस चार सौ के ऊपर बाजार जाएगा तो सीधा इक्कीस आठ सौ तक का आपको पोटेंशियल दिखेगा वहां से।
बाईस दो सौ पचहत्तर, twenty two thousand two seventy five
अच्छा, ट्वेंटी टू थाउजेंड से ऊपर, वो ये कब तक के लिए बोल रहे हैं आप?
Before March.
Before March, okay right. So अब ये तो हो गया सर बिफोर मार्च, तो ये थोड़ा सा लॉन्ग टर्म होराइजन हो गया। अभी हम बात कर लेते हैं थर्सडे को, मतलब कल एक्सपायरी है, आज हम जिस दिन वीडियो बना रहे हैं वेंसडे को बना रहे हैं, तो अब एक कल के लिए आप क्या व्यू देना चाहेंगे लोगों को?
जी देखिए, अगर कल के मार्केट में 21,055 के आसपास दो तीन रणनीतियां हो सकती है, मैं दोनों तीनों रणनीतियों को बताता हूं। अगर मार्केट में 21,055 के आसपास का आंकड़ा मिला, आज की क्लोजिंग 21,150 की है स्पॉट की, तो अगर यहां से और 100 पॉइंट की गिरावट मिलती है तो 20,920 के नीचे के स्टॉप लॉस से बाइंग पोजीशन बिल्टअप की जा सकती है। और मुझे जहां तक ऐसा लग रहा है 21,200 के आसपास की पॉसिबल एक्सपायरी है, लेकिन अगर कोई यू टर्न रिकवरी देखने के लिए मिली तो हो सकता है मैजिकल फिगर के आसपास की एक्सपायरी हो।
हम्म।
तो पॉसिबिलिटी लोअर साइड में एक्सपायरी होने की तो कम लग रही है।
कल ही।
जी जी कल ही। तो अगर कोई वी शेप रिकवरी मिली तो हो सकता है मैजिकल फिगर के आसपास की एक्सपायरी मिले। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि हमको लोअर साइड में बाय करके काम करना है, ना कि सेल करके।
तो मतलब आप कह रहे हो कि एक ही दिन के अंदर मतलब बाजार में एक वी शेप रिकवरी भी देखने को मिल सकती है।
पॉसिबल है, पॉसिबल है। जैसा कि हमने आप, आ, यूएस मार्केट को समझा, तो अगर वहां पर भैया हाईएस्ट लेवल पे रिटेलर को माल बेचने दिया जा रहा है तो आप सोचिए कि, आ, स्मार्ट मनी कितना ही नीचे सस्टेन करवाने देगा बाजार को।
हम्म। हम्म, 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 राइट, ऑलराइट सर। तो Nifty हमारा एक बार को समझ आ गया होगा लोगों को। इसके अलावा Bank Nifty के भी आप लेवल्स बता दीजिए प्लीज।
जी जरूर। Bank Nifty में, Bank Nifty में भी आप लोगों को जैसा Nifty में मैजिकल लाइन की लाइन थी, पिंक लाइन रेजिस्टेंस की दो लाइनें हैं यहाँ पर, आर वन और are to, S one और एस टू, ये लिखा हुआ है यहाँ पर एस वन और एस टू। अब बेस्ट पार्ट क्या है, आज बाजार ने जो लो पोस्ट किया है वो ऑलमोस्ट फर्स्ट सपोर्ट का किया हुआ है, यानी बीस पचास पॉइंट छोड़ दिया, लेकिन जो उसकी क्लोजिंग आई है वो 445 के आसपास की आई है, यानी 47 180 के आसपास टेस्ट जरूर किया, लेकिन हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट में लास्ट हाफ एन आवर का एवरेज आउट करके क्लोजिंग मानी जाती है।
हम्म,
तो बाजार में हो सकता है आज का जो लो है उससे 20-50 पॉइंट के नीचे का लो टेस्ट करे कल, यानी इमीडिएट शॉर्ट टर्म की बात कर रहा हूं मैं, और उसके आसपास अगर सपोर्ट ले लिया और मान लेते हैं कि एस वन के आसपास आके रुक जाता है, तो वहां पर हमें यह देखना है कि उसके नीचे की कैंडल बन रही है नहीं या फिर उसके ऊपर की बन रही है।
हम्म, हम्म,
और अगर आप इसमें 15 से 30 मिनट की कैंडल्स को देखेंगे तो ज्यादा मैच्योर्ड कैंडल दिखेगी वो, ना कि एक मिनट और पांच मिनट की, क्योंकि पांच मिनट में तो बार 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 ऊपर नीचे नई नई कैंडल बनती रहती है।
राइट।
15 से 30 मिनट की कैंडल मिनिमम देखिए तो आपको बाजार की मैच्योरिटी समझ में आएगी।
राइट।
तो अगर 47,180 के आसपास रुक जाता है तो मुझे लगता है 46,825 के नीचे के स्टॉप लॉस से बाय किया जा सकता है और 47,620 तक का पोटेंशियल बाजार में दिखता है।
हम्म। हम्म।
और अगर एक्सपायरी एक्सपेक्टेशन की मैं बात करूं तो 47,700 के आसपास की एक्सपायरी दिख रही है। तो अभी देखिए 47,180 का, का सपोर्ट है पहला। 47,180 के नीचे अगर सस्टेन नहीं करता है बाजार, यहाँ पर 30 मिनट 15 मिनट की मिनिमम कैंडल देखिएगा, ना कि एक मिनट से पांच मिनट की।
हम्म।
अगर बाजार 47,180 के ऊपर स्टेबल होता है तो बाजार में एक शार्प रिकवरी देखने को मिल सकती है 47,620 और 47,800 तक की।
हम्म।
मैजिकल फिगर हमारा होगा 48,000 का।
राइट।
48,000 के बाद वापस से बाजार हरे नीले आसमान में चला जाएगा, यानी ऊपर में किसी कभी कोई नए जोन पे चले जाने के बाद बाजार में रेजिस्टेंस निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
सेम वे में लोअर साइड में भी।
राइट।
तो अगर बाजार 48,000 के ऊपर अब स्टेबल हो जाता है तो मुझे लगता है 49,425 तक का पोटेंशियल है और 49,600 तक के भी पोटेंशियल बने हुए हैं।
हाँ। राइट।
और 47,000 के आसपास का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है 47,000 और 46,825। मोटा माटी मुझे अगर वर्स्ट केस में बात करूं मैं तो मुझे 46,400 का मंदा कम होते हुए दिख रहा है bank Nifty.
राइट। ऑलराइट। तो आपको यहाँ से भी यही उम्मीद है कि यहाँ से भी बाजार अभी आ, नहीं गिरेगा, मतलब ऊपर जाने की ज्यादा उम्मीद है, बुलिश ही रहेगा।
गिरना नहीं चाहिए, लेकिन देखिए अभी मैजिकल फिगर को अगर आधार बनाकर अपन बात करें तो बाजार करेक्टिव है और करेक्टिव है बाजार
तो अगर ये बाई चांस 46,825 के नीचे गिर जाती है bank Nifty तो फिर कहाँ तक जा सकती है?
तो 46,000 46,400 मैक्सिमम पोटेंशियल।
अच्छा, मतलब 46,400 मैक्सिमम पोटेंशियल आपको दिख रहा है।
जी मैं आपको ये भी दिखाता हूं, देखिए जब अभी इलेक्शन प्री इलेक्शन जो अभी हमारे स्टेट्स में इलेक्शन हुए उसके पहले 47,200 के आसपास का इसका बॉटम टॉप था। इसके बाद इसने गैप अप ओपनिंग दिया था, तो इवेंचुअली अगर आज का चार्ट देखें अपन तो बराबर उसने गैप फिल कर चुका है पूरा।
हम्म।
अब अगर ये 46,800 के नीचे निकल जाता है जो हमारी दूसरी रेड लाइन है, तो ये बाजार नीचे के पोटेंशियल स्टार्ट कर देगा और जो रैली एंजॉय करी थी अभी ट्रेडर और इन्वेस्टर्स लोगों ने, वो यूजुअली खत्म होती हुई नजर आएगी।
हम्म। हम्म।
और फिर हम ये मान लेंगे कि भाई टॉप टेम्पररी टॉप लग चुकी है, जिसके पोटेंशियल तो मुझे कम लगते हैं।
ओके।
बाकी जा, बाकी जिस दिन मैजिकल फिगर कट जाए 48,000 का आंकड़ा, उस दिन अग्रेसिव बाइंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। और जब तक ये मैजिकल फिगर नहीं कट रहे तब तक आप या फिर छोटे छोटे ट्रेड लेकर अपना मुनाफा लेते रहें, और या फिर गिरते हुए मार्केट में आप एक डिसिप्लिन बना लीजिए कि भाई दो दो सौ पॉइंट, तीन तीन सौ पॉइंट मुझे लेना है माल और एक्यूमुलेट करिए। जिस दिन मैजिकल फिगर कट जाए उस दिन एवरेज का स्टॉप लॉस लगा के मौज करिए।
सो ये मैजिकल फिगर्स आपकी कहाँ पे मिलेंगे सर लोगों को?
मैजिकल फिगर सर अपने वेबसाइट में मिल जाएंगे। मार्केट बहुत डायनामिक है, जैसे जैसे मार्केट अपने डायनामिक्स चेंज करता है वैसे वैसे मैजिकल फिगर चेंज होते रहते हैं और ये चेंज मैजिकल फिगर अपनी वेबसाइट में मिल जाते हैं। अगर किसी को इतना सब कुछ नहीं समझना है, नहीं जानना है,
तो पुष्कर जी, मैं हमारी ऑडियंस को बताना चाहूंगा कि इंटेलिसिस एक सेबी रजिस्टर्ड कंपनी है और हम लोग एडवाइजरी प्रोवाइड करते हैं जिसमें proper stop loss and targets दिए जाते हैं, जिसमें पूरी हैंड होल्डिंग दी जाती है टिल एग्जिट। तो जो भी ट्रेडर Nifty Bank Nifty के फ्यूचर्स और Nifty Bank Nifty के ऑप्शंस में काम करता है, जैसे कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन, वो लोग हमारी एडवाइजरी लेने के लिए साइन अप कर सकते हैं। साइन अप करने के लिए डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दी हुई लिंक को यूज कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ मैं इंटेलिसिस की वेबसाइट के बारे में भी डिटेल में बताना चाहूंगा कि जो ट्रेडर और निवेशक Nifty bank Nifty, Nifty bank Nifty के कॉल ऑप्शन, एमसीएक्स, एमसीएक्स के call option, NSE cash, NSE stocks option, currencies में ट्रेडिंग करता है।
और साथ ही साथ
इंटेलिसिस की वेबसाइट से एक ट्रेडर और एक निवेशक सिंगल कॉल भी ले सकता है with proper stop loss and target. Complete hand holding दी जाती है टिल एग्जिट पॉइंट। दूसरा बेनिफिट, लेवल्स लिए जा सकते हैं टू एनालाइज द मार्केट और उससे प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाई जा सकती है। तीसरा इंपॉर्टेंट बेनिफिट, अपने प्लान्स को कस्टमाइज किया जा सकता है। जिस भी सेगमेंट में आप काम करते हो उसका एक बास्केट बना, बना सकते हैं और उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। चौथा बेनिफिट, अफोर्डेबल कॉल्स। इंटेलिसिस की सर्विसेज सिर्फ और सिर्फ थर्टी नाइन रुपीज से स्टार्ट होती है।
वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिल जाएगा। और साथ ही साथ साथ जो लोग नए आते हैं उनको तीन दिन के लेवल्स एब्सोल्युटली फ्री दिए जाते हैं। तो आप लोग भी आंकड़ों का जादू देखिए और पैसा बनाइए।
ऑलराइट, सो अगर आप लोग इंटरेस्टेड है सर के मैजिकल लेवल्स के लिए तो लिंक सर ने जैसे बोला है कि उनकी वेबसाइट का आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप जाके रजिस्टर कर सकते हैं। और जैसे बोल रहे हैं सर कि कुछ दिनों के लिए आपको फ्री में मैजिकल लेवल्स मिलेंगे, सो आप उन्हें टेस्ट कर सकते हैं। I hope आज का ये वीडियो आप लोगों के काफी काम आया होगा, सो इसे शेयर जरूर कीजिएगा, अपना प्यार देने के लिए आप लाइक कर सकते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। See you in the next video. Till that time, you go self-made and Jai Hind.